सभी दोस्तों को जय हिंद। दोस्तों आज हम बात करेंगे BRO MASON के रिटर्न टेस्ट के प्रैक्टिस सेट सिक्स के बारे में। फ्रेंड्स आप सभी को मैंने प्रैक्टिस सेट फाइव तक करा दिया था। आज हम बात करेंगे प्रैक्टिस सेट सिक्स के बारे में, जो कि मेसन के थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। सभी प्रश्न आपको आंसर से मिलेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप सभी ने अगर पाँच सेट नहीं देखा है एक से पाँच तक, तो हमारे चैनल के वीडियोज़ में जाके देख सकते हो, या फिर हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके भी आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स चलते हैं प्रैक्टिस सेट सिक्स के ओर। फ्रेंड्स हमने प्रैक्टिस सेट सिक्स की p.d.f. ओपन कर ली है। क्वेश्चन नंबर वन की बात करेंगे। औद्योगिक शहरों में स्थित इमारतों के लिए किस पत्थर का उपयोग किया जाता है? फ्रेंड्स इंडस्ट्रियल जो एरिया होता है उसमें जो इमारतें होती है उसमें किस पत्थर का उपयोग किया जाता है? Option A marble slab, option B compact sandstone, option C gneiss, option D slate. Question number one की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर दो की बात कर लेते हैं। मलबे की चिनाई को उप में विभाजित किया गया है। ऑप्शन ए चार भागों में, ऑप्शन बी दो भागों में, ऑप्शन सी छः भागों में, ऑप्शन डी दस भागों में। क्वेश्चन नंबर दो की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer, छः इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री की। यादृच्छिक मलबे की चिनाई में आई चेहरे के पत्थर है। ऑप्शन ए छेनी के कपड़े पहने हुए, ऑप्शन बी हैमर के कपड़े पहने हुए, ऑप्शन सी कुल्हाड़ी के कपड़े पहने हुए, ऑप्शन डी सादे कपड़े पहने हुए। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, छेनी के कपड़े पहने हुए। क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लेते हैं। चकमक पत्थर के मलबे में इस्तेमाल किए जाने वाले निशान है। ऑप्शन ए फ्लाई एश के नोड्यूल, ऑप्शन बी फेल्डस्पार के नोड्यूल, ऑप्शन सी माइका के नोड्यूल, ऑप्शन डी सिलिका के नोड्यूल। क्वेश्चन नंबर चार की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer, silica के नोड्यूल इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात कर लेते हैं। मेहराब में चिनाई के लिए नीचे दिए गए जोड़ों में से किसका उपयोग किया जाता है? Option A butt, option B table, option C rivet, option D dowel. Question number five की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer, rivet इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर लेते हैं। पत्थर की चिनाई के लिए सीमेंट मोर्टार के किस अनुपात का उपयोग किया जाता है? फ्रेंड्स इसमें बताना है आपको जो पत्थर की चिनाई की जाती है उसमें सीमेंट और मोर्टार जो कि बजरी होती है उसका किस अनुपात में उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए एक अनुपात छः, ऑप्शन बी एक अनुपात तीन, ऑप्शन सी एक अनुपात आठ, ऑप्शन डी एक अनुपात चार। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer, एक अनुपात तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। असलर चिनाई का उपयोग करता है। फ्रेंड्स इसमें बताना है कि जो असलर चिनाई की जाती है उसमें किस पत्थर का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन ये बोल रहा है। ऑप्शन ए आयाम पत्थर, ऑप्शन बी बहुभुज पत्थर, ऑप्शन सी खदानों के कपड़े पहने, ऑप्शन डी चौकोर पत्थर। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आयाम पत्थर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चिनाई मलबे और राखल चिनाई के बीच एक मध्यवर्ती स्थिति में रहती है। ऑप्शन ए एक कोर्स में मलबे ब्लॉक, ऑप्शन बी एसलर मलबे बेशक, ऑप्शन डी एसलर ब्लॉक एक कोर्स में, ऑप्शन डी निश्चित रूप से मलबे की राख। क्वेश्चन नंबर आठ की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C ashlar block एक कोर्स में इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, बिछाने के लिए महान कौशल और कुशल श्रमिक की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए कटा हुआ मलबे का, ऑप्शन बी असलर ठीक चिनाई, ऑप्शन सी असलर ने चिनाई की, ऑप्शन डी शुष्क मलबे की चिनाई। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शुष्क मलबे की चिनाई इसका राइट आंसर हो जाएगा। Okay friends, question number ten की बात कर लेते हैं। पत्थर की चिनाई निर्माण के लिए निम्नलिखित में से किसका पालन नहीं किया जाना है? ऑप्शन ए हेडर के पत्थर गूंगे बेल के आकार के होते हैं, ऑप्शन बी दो से तीन सप्ताह तक ठीक हो जाते हैं, ऑप्शन सी निर्माण को समान रूप से उठाया जाता है, ऑप्शन डी उपयोग किए जाने वाले पत्थर गीले होते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ईंट चिनाई कितने प्रकार से संभव है? फ्रेंड्स आपको बताना जो ईंटों की चिनाई की जाती है कितने प्रकार से की जाती है। ऑप्शन ए चार प्रकार से, ऑप्शन बी दो प्रकार से, ऑप्शन सी पाँच प्रकार से, ऑप्शन डी छः प्रकार से। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चार प्रकार से की जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, दीवार की दिशा में अपनी लंबाई के साथ किस ईंट की ईंट रखी जाती है? Option A header, option B Flemish, option C stretcher, option D अंग्रेजी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्ट्रेचर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं question number thirteen. Friends question number thirteen cut गया है तो हम फोर्टीन की बात करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ईंट चिनाई में निम्न में से किससे बचना चाहिए? ऑप्शन ए क्षैतिज जोड़ से, ऑप्शन बी क्वीन करीब से, ऑप्शन सी ईंट बल्ला, ऑप्शन डी ऊर्ध्वाधर जोड़ से। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वाधर जोड़, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं फिफ्टीन। अंग्रेजी बॉन्ड की तुलना में बॉन्ड दिखने में बेहतर है। आपको बताने फ्रेंड्स जो अंग्रेजी बॉन्ड होता है उसकी तुलना में कौन सा बॉन्ड दिखने में सबसे बेहतर है। ऑप्शन ए की बात कर लेते हैं फ्लेमिश, ऑप्शन बी की बात कर ले डबल फ्लेमिश, ऑप्शन सी की बात कर लेते हैं single Flemish, option D poly Flemish. Question number fifteen की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer, double Flemish इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब बताना आपको सही एंड गलत। फ्लेमिश बॉन्ड अंग्रेजी बॉन्ड की तुलना में महंगा है, क्या ये बात सही है या गलत? तो क्वेश्चन नंबर सोलह की हम बात कर लेते हो, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, तो ये बात बिल्कुल गलत है। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात कर लेते हैं। हेरिंग बोन बॉन्ड में ईंटों को दिशाओं से दोनों कोणों पर लाइन में रखा गया है। ऑप्शन ए सिक्सटी डिग्री केंद्रीय, ऑप्शन बी सिक्सटी डिग्री ऊर्ध्वाधर, ऑप्शन सी फोर्टी फाइव डिग्री केंद्रीय, ऑप्शन डी फोर्टी फाइव डिग्री लंबवत। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C forty five degree केंद्रीय, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्टीन की बात कर लेते हैं। आधी चौड़ाई में काटे गए ईंटों के हिस्से को कहा जाता है। ऑप्शन ए आधा विभाजन, ऑप्शन बी आधा करीब, ऑप्शन सी आधा बिस्तर, ऑप्शन डी आधा बल्ला। क्वेश्चन नंबर एट्टीन की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा आधा बल्ला, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात कर लेते हैं। ऊर्ध्वाधर जोड़ से बचने के लिए अंग्रेजी बॉन्ड में हर हेडर कोर्स की शुरुआत में क्या रखा जाना चाहिए? Option A queen crib, option B half bat, option C three fourth bat, option D king crib. Question number nineteen की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वीन करीब, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। किसी संरचना की दीवारों के कोनों के लिए उपयोग की जाने वाली ईंटों को कहा जाता है। फ्रेंड्स, जो दीवार होती है उसके जो कोने होते हैं उसकी संरचना बनाने के लिए जिस ईंट का उपयोग किया जाता है उस ईंट को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन में ये कहा गया है। ओके, अब बात कर लेते हैं आंसर की। Option A spall, option B quoins, option C herring D side. Question number twenty की बात कर लेते तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेंस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं ट्वेंटी वन की। स्ट्रेचर के तीन या पांच पाठ्यक्रमों के लिए हेडर के एक कोर्स में कौन सा बॉन्ड शामिल है? Option A Dutch bond, option B zigzag bond, option C English garden wall bond, option D facing bond. Question number twenty one की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा option C English garden wall bond, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Friends, question number twenty two miss हो गया, ट्वेंटी थ्री की बात कर लेते हैं। ईंट के काम के लिए कौन सा I S code अभ्यास देता है? फ्रेंड्स, आप जो भी गवर्नमेंट काम करते हो सभी में I S A code होता है, तो फ्रेंड्स वो ज़रूरी होता है। तो वैसे सेम आपका जो चिनाई की जाती है मिस्र में, उसमें भी ईंट के काम के लिए कोड रखा गया है, वो I S code अभ्यास है। तो हम बात कर लेते हैं ईंट के काम के लिए कौन सा I S code अभ्यास देता है। Option A I S double two one two, option B I S three one zero two, option C I S three four double six, option D I S one zero double seven. Question number twenty three की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A I S double two one two, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty four, concrete तैयार करने के लिए मुख्य रूप से कितने घटकों का उपयोग किया जाता है? फ्रेंड्स, जब कंक्रीट तैयार किया जाता है तो मिश्रण में कितने घटक, जैसे आपने सीमेंट मिलाया, बजरी मिलाया, तो ऐसे कितने घटक हैं उनको मिलाने से कंक्रीट तैयार किया जाता है। Option A five, option B three, option C two, option D four. Question number twenty four की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
Question number twenty five, concrete में सीमेंट के लिए सबसे आम विकल्प कौन सा है? Option A slag, option B fly ash, option C डामर, option D lime. Question number twenty five की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डामर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स की बात कर लेते हैं अब। हाथ मिलाते समय उपयोग किए जाने वाले आदर्श जल सीमेंट अनुपात क्या है? ऑप्शन ए 0.4 से 0.5, ऑप्शन बी 0.5 से 0.6, ऑप्शन सी 0.6 से 1, ऑप्शन डी 1.6 से 2। क्वेश्चन नंबर 26 की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा 0.5 से 0.6 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27, कौन सा आईएस कोड कंक्रीट में उपयोग की जाने वाले पानी के बारे में विवरण देता है? मैंने पहले भी बता दिया, जो आईएस कोड होता है उसी आधार पर आपका गवर्नमेंट काम किया जाता है, बगैर आईएस के आपका गवर्नमेंट काम नहीं किया जा सकता। Okay, option A I S four five six, option B I S three eight three, option C I S five six five, option D I S three zero one two. Question number twenty seven की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A I S four five six, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात कर लेते हैं, रासायनिक मिश्रण में कितने प्रकार के होते हैं? जो रासायनिक मिश्रण है वो कितने प्रकार के होते हैं आपको ये बताना है। ऑप्शन ए दो प्रकार के, ऑप्शन बी तीन प्रकार के, ऑप्शन सी चार प्रकार के, ऑप्शन डी पाँच प्रकार के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, रिटर्ड्स के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए उच्च वृद्धि भवन का निर्माण, ऑप्शन बी मरम्मत कार्य, ऑप्शन सी ठंड के मौसम की स्थिति, ऑप्शन डी गहरे तेल की मात्रा को पीसना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Okay friends, question number thirty, सफ़ेद कंक्रीट बनाने के लिए जोड़ा जाता है। Option A fly ash, option B metakaolin, option C उदय भूसी, option D pigment. Question number thirty की बात कर लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मेटाकोलिन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात कर लेते हैं, जैसे जैसे पानी का सीमेंट अनुपात बढ़ता है तो आपको बताना है क्या बढ़ता है। जैसे जैसे पानी का सीमेंट अनुपात बढ़ता है खाली स्थान भी बढ़ता है। Option A compressive strength, option B tensile strength, option C bleeding, option D workability. Question number thirty one की बात कर लेते हो, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वर्कबिलिटी, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, नीचे दिए गए प्लास्टिसाइजर का उदाहरण क्या है? Option A hydroxylated carboxylic acid, option B fluorosilicate, option C gypsum, option D सुर्खी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात कर लेते तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स थर्टी टू दो बार हो गया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करें थर्टी थ्री की बात कर लेते हैं। कंक्रीट का कौन सा घटक इसे वांछित संपीड़ित शक्ति देता है? Option A water, option B cement, option C aggregates, option D admixture. Question number thirty three की बात कर लेते हैं तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एग्रीगेट्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो कि लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, ग्रेड एम ट्वेंटी कंक्रीट में घटक का अनुपात क्या है? ऑप्शन ए वन अनुपात थ्री अनुपात सिक्स, ऑप्शन बी वन अनुपात वन पॉइंट फाइव अनुपात थ्री, ऑप्शन सी वन अनुपात वन अनुपात टू, ऑप्शन डी वन अनुपात टू अनुपात फोर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की बात कर लेते तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज के हमने जो थर्टी क्वेश्चन थे वो हमने करवा दिए हैं, थर्टी प्लस ही क्वेश्चन हमने करवाए। फ्रेंड्स जिसी को, जिसको भी p.d.f. लेनी है वो हमारे नंबर पर संपर्क करें, seven eight nine one seven eight one seven zero six पर संपर्क कर सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स p.d.f. की फ़ीस हमने रखी है जो कि आपको व्हाट्सअप के थ्रू बता दी जाएगी। ओके फ्रेंड्स, जिसको भी लेना वो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, या फिर हमारे जो वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिल जाएगा, वहाँ जाके भी आप संपर्क कर सकते हैं। आई होप हमारा वीडियो आपको पसंद आए, पसंद आए तो इसे लाइक एवं अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें। एवं फ्रेंड्स आपके जितने भी ग्रुप हैं सभी में ये वीडियो शेयर कर दे। जिसने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइबर जरूर कर ले। जय हिंद दोस्तों।